ये कहानी है prashant की। prashant एक लड़का जो हाई टॉप बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर रहता था। prashant की आदत थी कि जब भी वो रात को खाना खाता था उसके बाद 9 से 10 वो अपने छत पर जाकर टहलता था। तो जिस बिल्डिंग में prashant रहता था उस बिल्डिंग के बगल में झुग्गी बस्तियां थी, जहां पे बहुत सारी झुग्गी थी, जहां पे गरीब परिवार लोग रहते थे। तो prashant daily जब छत पर टहलता था तो उन झुग्गियों की तरफ वो नजर रखता था, देखता था। तो जब वो डेली ये काम करता था तो एक रोज उसे एक बच्चा दिखाई दिया, जो बच्चा करीबन होगा 7-8 साल का। वो बच्चा घर से बाहर निकलता, एक गुब्बारा हवा में छोड़ता और जब तक उस गुब्बारे को देखता रहता जब तक वो गुब्बारा उसकी आंखों से ओझल ना हो जाता। तो prashant ये दृश्य डेली देखता था और देख के अपने सोने के लिए चला जाता था। तो करीबन 1.5 महीने तक ऐसा चलता रहा। डेली वो छत पर आता और उस बच्चे को गुब्बारा छोड़ता हुआ देखता और बच्चा वो गुब्बारा छोड़ के जब तक उस गुब्बारे को देखता जब तक वो गुब्बारा उसकी आंखों से ओझल ना हो जाता। तो करीबन 1.5 महीने के बाद एक दिन ऐसा हुआ जब prashant थोड़ा लेट हो गया छत पर आने पर। जब थोड़ी देर बाद prashant छत पर आया तो वो देखता है कि वो बच्चा उसे दिखाई नहीं दिया और ना ही कोई गुब्बारा उसे आसमान में जाता दिखाई दिया। तो prashant सोचता है हो सकता है बच्चा आया हो और गुब्बारा छोड़ के चला गया हो, क्योंकि आज मैं लेट हूं, इस वजह से ये दृश्य मैं आज नहीं देख पाया। तो इधर उधर देखने के बाद उसकी नजर अपने बिल्डिंग की टंकी पर पड़ती है। उस टंकी पर एक गुब्बारा फंसा हुआ होता है। वो गुब्बारे के पास जाता है और समझ जाता है prashant कि ये गुब्बारा उसी बच्चे का है। और prashant के मन में आता है क्यों ना इस गुब्बारे को मैं इस टंकी से निकाल दूं और इसको हवा में छोड़ दूं, क्योंकि उस बच्चे की मनोकामना होती थी कि डेली ये गुब्बारा आसमान में जाए। तो prashant जैसे ही गुब्बारे को निकाल रहा होता है तो prashant की नजर उस गुब्बारे पे लिखे हुए शब्दों पर जाती है। prashant गौर से पढ़ने की कोशिश करता है कि आखिर इस गुब्बारे पे लिखा क्या है। तो पढ़ने के बाद ये पता चलता है prashant को कि उस पे लिखा है कि हे भगवान, मेरी माँ की तबीयत बहुत खराब है और मैं उनकी दवाई का खर्चा नहीं उठा सकता, तो प्लीज मेरी मदद के लिए किसी को भेज दो, प्लीज मेरी मदद कर दो। ये सुनते ही prashant की आंखें नम हो जाती है और prashant समझ जाता है कि हो ना हो ये बच्चा डेली ये गुब्बारा भगवान तक पहुंचाने की कोशिश करता है और ये नादानी के साथ वो डेली ये गुब्बारा ऊपर हवा में छोड़ता है। तो prashant अगले दिन वो गुब्बारा लेके उस बच्चे के पास जाता है और पूछता है, वो बच्चे तुम ही हो ना जो ये गुब्बारा डेली हवा में छोड़ता है? तो वो बच्चा कहता है हाँ, मैं ही ये गुब्बारा डेली हवा में छोड़ता हूँ। तो prashant ने उस बच्चे से पूछा कि तुम इस पे ऐसा क्यों लिखते हो? तो बच्चा बहुत ही मासूम आवाज में कहता है कि एक बार इस गांव में एक बूढ़े बुजुर्ग चाचा थे। वो बुजुर्ग चाचा मेरे पास आए और कहने लगे, बेटा मेरे को बहुत भूख लगी है और मेरी मदद पूरे गांव में कोई नहीं कर रहा, तो उस बूढ़े चाचा को, उस बुजुर्ग चाचा को मैंने अपने हाथों से खाना खिलाया। और खाना खाने के बाद चाचा ने कहा कि बेटा, जिस तरह से तुमने मेरी मदद करी है, उसी तरह से अगर किसी दिन तुम मुसीबत में फंसते हो और तुम्हें मदद की जरूरत पड़े तो ऊपर वाले से पूरी श्रद्धा के साथ, पूरी आस्था के साथ, पूरी विश्वास के साथ तुम मदद मांगना, कोई ना कोई जरूर तुम्हारी मदद के लिए तुम्हारे पास आ जाएगा। और उसी आस्था, उसी विश्वास के साथ डेली ये गुब्बारा मैं हवा में छोड़ता हूं लिख के कि भगवान मेरी मदद करो, ताकि किसी ना किसी दिन भगवान इस मैसेज को पढ़ेगा, इस गुब्बारे को पढ़ेगा और मेरी मदद के लिए किसी ना किसी को जरूर भेजेगा। अब prashant ये सुन के रोने लगता है, उस बच्चे को गले से लगाता है और कहता है कि भगवान ने मुझे ही तुम्हारी मदद के लिए भेजा है, मैं ही तुम्हारी मदद करने के लिए आया हूं, भगवान ने मुझे भेजा है तुम्हारी मदद के लिए। अब बच्चा मुस्कुराने लगता है। बच्चे की मदद के लिए prashant सारी कोशिशें करता है, उसकी माँ की तबीयत ठीक कराने के लिए सारी दवाइयों की व्यवस्था करता है, उसकी माँ का हॉस्पिटलाइजेशन करवाता है, उस बच्चे की अलग से और ज़रूरतें भी पूरी करता है prashant, उसकी पढ़ाई का खर्चा, उसे खाने पीने की व्यवस्था, वो सारी चीज़, वो सारी मुसीबत से दूर कर देता है prashant उस बच्चे की मदद करके। और बच्चा बहुत खुश हो जाता है और prashant भी ये करके, ये मदद करने के बाद बहुत खुश होता है। और इसी तरह ये कहानी यहाँ समाप्त हो जाती है। लेकिन कहानी समाप्त होने के बाद हमें एक मैसेज देके जाती है कि जिस तरह से बच्चे को अपनी माँ से प्रेम था, जिस तरह से बच्चे के अंदर मदद करने की भावना थी जैसे उसने बूढ़े चाचा की करी थी, और जिस तरह से एक आस्था विश्वास भगवान के लिए था, वही तीनों चीज अगर हमारे अंदर भी हो, अपनों से प्रेम, मदद करने की भावना और ऊपर वाले पे विश्वास, तो कोई भी काम हमारा रुक नहीं सकता। हर मुसीबत का सॉल्यूशन भगवान हमें जरूर देगा और हमारी मदद के लिए किसी न किसी को जरूर भेजेगा। धन्यवाद। जय हिंद।